हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। एपिसोड 26 की शुरुआत में ही यांग क्लब के कोच से मीटिंग करने के बाद अपने दोस्तों के साथ इस क्लब को लेकर अपने आइडिया शेयर करने के लिए आ जाता है। यांग इनसे कहता है कि मैंने अभी क्लब को ज्वाइन किया है तो मैं इसमें कुछ ज्यादा चेंजेस नहीं करूंगा। मैं इस सिटी में एक कॉम्पिटिशन होस्ट करवाना चाहता हूँ। वैन कहने लगता है कि कॉम्पिटिशन ऑर्गेनाइज करने के लिए काफी ज्यादा पैसों की जरूरत होगी और ये काफी मुश्किल काम है क्योंकि हम स्पॉन्सर्स पर रिलाई नहीं कर सकते। कई दफा स्पॉन्सर्स कंपटीशन से पहले ही आपको छोड़कर चले जाते हैं और अपने पैसों से हम एक बड़ा कंपटीशन ऑर्गेनाइज नहीं कर सकते। ये कहता है कि फिर मैं अपने दूसरे प्लान के साथ जाऊंगा। हमारे क्लब में जो टैलेंटेड कोच और प्लेयर्स हैं मैं उनको प्रमोट करूंगा। वैन कहता है कि फिर से हमें पैसों की जरूरत होगी, कौन भला हमारे क्लब के लोगों को फ्री में प्रमोट करेगा। अब ये इन सबको कुछ सेंड करता है और इनसे कहता है कि तुम सब लोग अपने फोन चेक करो। ये सब अपने फोन चेक करने लगते हैं तो ये कहता है कि ये तुम सब लोगों के कंपटीशन के प्लान्स हैं। बहुत से इवेंट ऑर्गेनाइजर्स कंपटीशन ऑर्गेनाइज करते हैं ताकि वो वेल नोन प्लेयर्स को अट्रैक्ट कर सके और इन कॉम्पिटिशन्स का बोनस मनी भी काफी ज्यादा होता है। तुम लोग जितनी ज्यादा गेम्स खेलोगे उतने ही ज्यादा पैसे आएंगे। ये सब सुनकर तो सब लोग इसको हैरानगी से देख रहे होते हैं। ये कहते हैं कि तुम लोग मुझे इस तरह से मत देखो, मेरा शेड्यूल भी बहुत टाइट है। लिन लिन कहती है कि मुझे तो कोई मसला नहीं है। चेन कहता है लेकिन मैं तो रिटायर हो गया हूँ। वैन कहता है कि इसमें मसला क्या है, हम पैसे कमा लेंगे और तुम गेम एंजॉय कर लेना। ये सुनकर चेन भी मान जाता है। अब येयंग को यिनगाओ का मैसेज आता है कि मेरी ग्रैंडमा ने तुम्हें इस वीकेंड डिनर के लिए इनवाइट किया है। यिनगाओ ये मैसेज करके सोचती है कि कहीं येयंग को ये तो नहीं लगेगा कि जैसे मैं इसको शादी करने के लिए फोर्स कर रही हूँ, इसलिए यिनगाओ इसको मैसेज कर देती है कि मेंगशाओ ने ग्रैंडमा को बताया था कि तुमने हमारी बहुत टेक केयर की थी, इसलिए वो तुम्हारा शुक्रिया अदा करना चाहती हैं, लेकिन अगर तुम नहीं आना चाहते तो कोई बात नहीं, मैं ग्रैंडमा से बात कर लूंगी। लेकिन येयंग कहता है कि मैं इस वीकेंड आ जाऊंगा। लिनलिन कहती है कि नाइन बॉल वर्ल्ड चैंपियनशिप आ रही है, इसलिए हमें थर्सडे को जाना होगा। येयंग कहते हैं कि तुम लोग घर जा सकते हो। अब जब ये सब लोग जा रहे होते हैं तो येयंग सोचने लगता है कि हम इस थर्सडे जा रहे हैं तो मैं यिनगाओ की ग्रैंडमा से नहीं मिल पाऊंगा। येयंग अब यिनगाओ को मैसेज करता है कि मैंने सुना है कि तुम मैच के लिए जा रही हो, तो यिनगाओ कहती है कि तुम्हें लिनलिन ने बताया होगा। येयंग कहता है कि हाँ। अब यिनगाओ भी सोचती है कि मैं तो थर्सडे को जा रही हूँ। येयंग बिजी है इसलिए यिनगाओ थर्सडे से पहले इसको किसी दिन डिनर पर आने के लिए फोर्स नहीं करती और इसको मैसेज करती है कि हम डिनर मेरे वापस आने की बात कर लेंगे। अब यिनगाओ येयंग को कॉल करती है और कहने लगती है कि तुम मुझसे बात करना चाहते हो। येयंग कहता है कि तुम मुझसे कोई भी बात करो, मैं तुम्हें सुन रहा हूँ। यिनगाओ अपना लगेज पैक करने लगती है और येयंग से कहती है कि लास्ट कंपटीशन में मुकाबला बहुत सख्त था, अगर लोग गलती नहीं करती तो मैं कंपटीशन हार जाती, लेकिन इस बार मैं ज्यादा सीरियसली खेलूंगी। लेकिन मिंगशाओ मुझे कहता है कि लक भी स्ट्रेंथ की तरह होती है। तुम इस बारे में क्या कहते हो? येंग कहता है कि मैं इस बात से एग्री नहीं करता। येंग कहता है कि मैं यकीन नहीं कर सकता कि उसने कहा होगा, क्योंकि वो सिर्फ हार्डवर्क पे ही रिलाई करता है। यिनगाओ कहती है कि मेंगशा दोंग की पर्सनैलिटी की बहुत साइड्स हैं, जैसे कि मुझे ये नहीं पता था कि मेंगशा दोंग ने कभी किसी को डेट भी किया है, जबकि तुमने मेंगशा दोंग का ये रूप देखा हुआ है। अब फ्लैशबैक में दिखाया जाता है कि यियांग के पास मिस्टर ही आकर इसको ब्लैंकेट देते हैं और कहने लगते हैं कि तुम्हें लोगों से इंटरेक्ट करना सीखना चाहिए और उनसे बहस नहीं करनी चाहिए। लोग तो बातें करते हैं, तुम्हें अपने अंदर बर्दाश्त पैदा करनी चाहिए। ये कहकर मिस्टर ही चले जाते हैं और यियांग भी अपनी आंखें खोल लेता है। ये याद आने के बाद यियांग यिनगाओ से कहता है कि अपने पेरेंट्स की डेथ पर मैं बिल्कुल भी नहीं रोया था, मुझे नहीं मालूम क्यों, लेकिन मैं रोना नहीं चाहता था, जबकि मेरा छोटा भाई बहुत ज्यादा रो रहा था। इसी वजह से मेरे रिलेटिव्स ने मुझे बातें भी सुनाई। आज तुमने मुझे देखा था, क्या आज मैं तुम्हें अजीब दिखाई दे रहा था? इनका कहते कि मैंने नोटिस किया कि हाथ मिलाते हुए सभी रो रहे थे सिवाय तुम्हारे। यियांग कहते कि अगर तुमने नोटिस किया है तो बाकी सब लोगों ने भी किया होगा। ज्यादा लोग यही समझे होंगे कि मैं कोल्ड इंसान हूँ जिसे कोई दुख नहीं था। यिनगाओ कहती कि नहीं, मैं तो ऐसा नहीं सोचती। यियांग कहते कि अब तुम्हें सोना चाहिए। यिनगाओ सोने के लिए लेट जाती है, लेकिन यियांग ने अभी तक कॉल बंद नहीं की होती। यिनगाओ की जब सुबह आंख खुलती है तो ये देखती है कि यियांग और इसकी कॉल अभी तक चल रही है। यिनगाओ यियांग को बुलाती है तो यियांग जाग रहा होता है। यियांग कहता है कि अब मैं कॉल बंद कर देता हूँ। तो यिनगाओ उसको कहती है कि मैं तुम्हें मिस कर रही हूँ। यिनगाओ यियांग से किस करने के लिए कहती है तो यियांग भी इसे किस ब्लो कर देता है। इसके बाद यियांग डोम में अपना सारा सामान सेट करता है। अब यियांग के पास कोच आते हैं जो कि इसको कहने लगते हैं कि हमारे सिर्फ तीन प्लेयर्स वर्ल्ड रैंकिंग में आ सकते हैं, तो फिर थर्टी प्लेयर्स को अब्रोड भेजना सिर्फ पैसों को वेस्ट करना है। यही कहता है कि अगर हम इसी बारे में परेशान रहते तो हमारा क्लब कभी भी आगे नहीं बढ़ पाता। दूसरा कोच यंग से कहने लगता है कि हम जानते हैं कि तुम्हारे कोच की तरह इस क्लब को लेकर तुम्हारे भी गोल्स बहुत बड़े हैं, लेकिन मुझे लगता है कि पहले हमें क्लब्स के मामलात को देखना चाहिए। यंग कहता है कि आप ठीक कह रहे हैं, हमारे लिए क्लब फर्स्ट पर है, लेकिन गेम ऑर्गेनाइज करना भी हमारे लिए बहुत फायदेमंद है। यंग कहते हैं कि मैं ये नहीं चाहता कि हमारे क्लब के प्लेयर्स को कोई जानता ही ना हो, मैं ये चाहता हूँ कि जब हमारे प्लेयर स्टेडियम में आए तो उनको सपोर्ट करने के लिए एक बड़ी ऑडियंस वहाँ पर मौजूद हो। चन और वुवे भी खड़े इनको देख रहे होते हैं। चन कहता है कि क्या बात कर रहे हैं। वुवे कहता है कि बस एक नया लीडर इनको कुछ नया ट्राई करने के लिए कन्विंस कर रहा है। अब ये तीनों कोच जियांग यांग से मिलने के लिए हॉस्पिटल आ जाते हैं। ये यियांग के साथ काम करने में कंफर्टेबल नहीं होते। जियांग यांग इन सब के लिए टी डाल रहा होता है, लेकिन इसका हाथ बहुत ज्यादा शेक कर रहा होता है। तो कोच कहने लगते हैं कि हम खुद ही कर लेते हैं। जियांग यांग कहता है कि इन इंजरीज के साथ मैं टीम को लीड नहीं कर सकता हूँ। ये सुनकर तो कोच जियांग यांग को कुछ भी नहीं कह पाते और वापस आने के बाद दो कोच तो यियांग के आइडिया से एग्री कर रहे होते हैं कि जब मिस्टर ही ने ये क्लब स्टार्ट किया था तब भी हमारे पास कुछ नहीं था, हमने बस एक दूसरे का सपोर्ट ही किया था। इसके बाद यियांग अपने काम की सारी प्रोग्रेस जियांग यांग से शेयर करने के लिए आ जाता है। जियांग यांग कहता है कि मेरे पास तुम्हारे लिए गुड न्यूज है और वो ये कि मैं डिस्चार्ज हो रहा हूँ।
यंग कहता है कि इतनी जल्दी? जियांग कहता है कि तुम्हें कुछ गलत सोचने की जरूरत नहीं है, डिस्चार्ज होकर मैं रेस्ट ही करने वाला हूँ और तुम्हारी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बनने के लिए मुझे कुछ टाइम के लिए गायब होना पड़ेगा, इसलिए तुम मेरे लिए कोई जगह तलाश करो। ये बिलियर्ड रूम का कहता है तो जियांग इसके लिए मान जाता है। अब ये यंग जियांग के साथ बिलियर्ड रूम आ जाता है। जियांग यंग से कहता है कि वर्ल्ड चैंपियनशिप आज खत्म हो गई है, अब तो यनगाओ भी वापस आने वाली होगी, तुम्हें जाकर उसको पिक करना चाहिए। ये कहता है कि इस बात के लिए तुम्हें मुझे कहने की जरूरत नहीं है। जियांग कहता है कि इस साल की स्पोर्ट्स मीटिंग एशियन प्लेयर्स के लिए ओपन है, तुम इसको मिस नहीं कर सकते। येंग कहता है कि मैंने अभी कम बैक किया, वैसे भी मैं नेशनल प्लेयर नहीं हूँ। जियांग कहता है कि मुझे पूरा यकीन है कि तुम इसके लिए क्वालिफाइड हो। ये सुनकर येंग मुस्कुराने लगता है। इसके बाद येंग जब क्लब वापस आता है तो सभी प्लेयर्स यिनगाओ से बातें कर रहे होते हैं। येंग यिनगाओ के पास आकर कहने लगता है कि तुम बहुत जल्दी इन सब के साथ फेमिलियर हो गई हो। यिनगाओ ये बात सुनकर हंसने लगती है तो येंग कहता है कि अब चूंकि तुम इतनी पॉपुलर हो तो तुम मेरे साथ कॉन्ट्रैक्ट क्यों नहीं साइन कर लेती। यिनगाओ कहती है कि अगर तुम ऐसा करना चाहते हो तो तुम्हें लू को कंसीडर करना चाहिए क्योंकि उसने अभी वर्ल्ड चैंपियनशिप जीती है और मैं तो रनर अप हूँ। यिनगाओ कहती है कि मैं लू को बहुत पसंद करने लगी हूँ, इसने अभी चैंपियनशिप जीती और यहाँ पर आकर प्रैक्टिस करी, जबकि मैं सेकंड आने के बाद भी यहाँ पर बैठकर एंजॉय कर रही हूँ। तो ये कहने लगता है कि टॉप प्लेयर्स भी हमेशा नहीं जीत सकते और इस कंपटीशन में सेकंड आना भी बड़ी बात है। यिनगाओ को यह सुनकर अच्छा लगता है। अब ये यंग लू से कहने लगता है कि कल तुम्हारे चैंपियनशिप जीतने की खुशी में पार्टी है। लू कहती है कि thanks, लेकिन मैं क्लब का हिस्सा नहीं हूँ, इसलिए तुम्हें ये करने की जरूरत नहीं है। लेकिन यंग कहता है कि अब तुमसे कल पार्टी पर ही मुलाकात होगी। अब ये यंग यिनगाओ से कहता है कि आज मैं काफी अच्छे से तैयार हुआ हूँ, मुझे उम्मीद है कि तुम्हारे पेरेंट्स को मैं पसंद आऊंगा। यिनगाओ कहती है कि अगर मेरे पेरेंट्स मेरी तरह तुम्हें तुम्हारी अपेयरेंस पर जज करेंगे तो तुम तो फौरन ही पास हो जाओगे। ये यंग कहने लगता है कि अफसोस की बात है कि तुम्हें सिर्फ मेरा चेहरा ही पसंद है। यिनगाओ कहती है कि तुम्हारे अंदर और भी क्वालिटीज हैं, वरना मैं तुम्हें अपने पेरेंट्स से मिलवाने के लिए नहीं लेकर जाती। अब ये यंग यिनगाओ को अपने रूम में ले आता है। यिनगाओ यंग से कहती है कि असल में मेरे डैड तुमसे मिलना नहीं चाहते थे, लेकिन उन्होंने ये बात डायरेक्टली नहीं कही क्योंकि वो ग्रैंडमा को अपसेट नहीं करना चाहते थे। उन्होंने बस मुझसे ये कहा कि हमने भी डेट करना स्टार्ट किया है तो तुमसे मिलना काफी जल्दी है। ये कहते कि इसमें तो मुश्किल दिखाई दे रही है। यिनगाओ कहती लेकिन मेरे कंपटीशन के दौरान मेरे डैड ने मुझे कॉल की, तुम्हारी अचीवमेंट्स को देखने के बाद वो तुम्हारी तारीफ कर रहे थे और उन्होंने ये भी कहा कि डोंगशन सिटी लकी है कि उनके पास तुम्हारे जैसा प्लेयर है। ये कहते कि इसका मतलब है कि तुम्हारे डैड ने मुझे एक्सेप्ट कर लिया है। यिनगाओ कहती कि हाँ, मेरे डैड तुमसे बात करना चाहते हैं। ये कहते कि मुझे ये सुनकर खुशी हुई है। यिनगाओ येंग से कहते कि कंपटीशन के स्ट्रेस की वजह से मेरी तबीयत कुछ खराब है। ये ये सुनकर यिनगाओ को हक करता कहता है कि तुम स्ट्रेस मत लो, सब ठीक हो जाएगा। इसी मोमेंट पर एपिसोड 26 खत्म हो जाती है।